नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका RAKSHAM TECH में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे how to configure CCTV camera in many mobiles. काफ़ी सारे mobile फ़ोन्स में हम अपने cctv camera कैसे ऑनलाइन देख सकते हैं, आज हम इस वीडियो में इन सब के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, हम अपने mobile फ़ोन में cctv camera देखते हैं सीरियल नंबर के थ्रू या क्यूआर कोड के थ्रू, ये सब आप जानते हैं। तो फ्रेंड्स, और भी आपके अदर mobiles हैं आपकी फैमिली में, या फिर आपको अपनी जो cctv camera है वो शेयर करने हैं और जो अनदर पर्सन है वो आउट ऑफ लोकेशन है, तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इसे एंड तक देखिएगा। इसमें आपको बताया जाएगा कि एक से ज़्यादा कितने mobiles में आप cctv camera देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको जाना है डिवाइस मैनेजर में। डिवाइस मैनेजर में फ्रेंड्स आपको अपनी डिवाइस को सिलेक्ट करना है और पेंसिल के आइकन पे क्लिक करना है। फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का फोल्डर आपके सामने आएगा जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पर तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, सीरियल नंबर एंड इसके अलावा यूज़र नेम और पासवर्ड। फ्रेंड्स, ये चीज़ें आपके पास नोट में होनी चाहिए या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, इसे शेयर भी कर सकते हैं। cctv camera को ऑनलाइन अपने mobile में देखने के लिए एक पर्टिकुलर mobile ऐप होती है। हमने सबसे पहले उस ऐप को जो है इंस्टॉल करना है, उसे ओपन करना है। उसके बाद में हमने जाना है उसके डिवाइस मैनेजर में ताकि हम उस डिवाइस को ऐड कर सकें। फ्रेंड्स, डिवाइस को ऐड करने के लिए हमें इन्फॉर्मेशन चाहिएगी, वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, आप उसे शेयर कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये मैटर नहीं करता कि आपके पास किस कंपनी का cctv camera आप यूज़ कर रहे हैं, बेसिक चीज़ें सभी में सेम होती हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद में हमने वो इन्फॉर्मेशन जो है फिलअप करनी है एंड आफ्टर दैट उस डिवाइस को हमने ऐड करना है और हम अपने cctv camera अनदर mobile के अंदर भी लाइव ऑनलाइन देख सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड या फिर cctv camera से रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट कीजिए। We will definitely reply to you as soon as possible. Video को लाइक करना और हमारे चैनल RAKSHAM TECH को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.